आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो यहाँ पे है क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि पार्ट ऑफ स्टमक जो ओपन होता है duodenum के अंदर, ठीक है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे duodenum की, तो ये है फर्स्ट पार्ट हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन का। तो ये किसका पार्ट है? First part of small intestine. अब हमें एक पार्ट बताना है, तो ऑब्वियसली जो हमारा लास्ट पार्ट होगा स्टमक का, वो एंटर करेगा first part of small intestine में, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे स्टमक का एक रफ डायग्राम बनाएं, एक सैक लाइक स्ट्रक्चर, तो ऐसा कुछ दिखेगा, ठीक है। और यहाँ पे हमारा यहाँ से स्टार्ट हो जाता है duodenum. तो ये है हमारा ईसोफेगस, ईसोफेगस और ईसोफेगस जो है ये है हमारा फूड पाइप। तो अगर हम यहाँ से बनाते हैं ऊपर में, तो हमारा जो फर्स्ट हाफ है, एकदम टॉप हाफ, ये जो है ये कहलाता है हमारा फंडस या फिर फंडस। तो ये आ जाता है फंडस। उसके बाद में जो सेकंड पार्ट है हमारा जो ओपन होता है यहाँ पे ईसोफेगस से, ठीक है, ये वाला पार्ट कहलाता है यहाँ पे हमारा कार्डियक, ठीक है। उसके बाद में हमारा जो पूरा बॉडी का पार्ट है स्टमक का, पूरा बॉडी का पार्ट, ये है हमारी स्टमक की बॉडी। और यहाँ पे हमारा जो एकदम लास्ट पार्ट होता है, एकदम लास्ट पार्ट, वो होता है हमारा पाइलोरिक, ठीक है। उसके बाद में हमारा जो ट्यूबुलर स्ट्रक्चर स्टार्ट हो जाएगा यहाँ से, ये पार्ट होता है हमारे duodenum का, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाता है हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन और यहाँ पे स्टार्ट हो जाता है duodenum. तो अगर हम स्टमक को देखें तो ये होता है एक सैक लाइक स्ट्रक्चर, और यहाँ पे हमने देखा कि जो हमारा पाइलोरिक वाला पार्ट है वो ओपन होता है हमारे duodenum में। तो आंसर क्या आएगा इसमें? आंसर आएगा बी, पाइलोरिक।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।